हाई फ्रेंट्स वर्कम बैक टू प्रिया स्टिय वाई शानल और मैं हूँ आपकी दोस्त प्रिया फ्रेंट्स आज का वीडियो है क्योंकि जैसे अब विंटर स्टार्ट हो गया है और हमें यह हमारी ममी इसको क्रैक्ट हेल्स यानि के फटी एडियो की प्रॉब्लम हो जाता है क्योंकि यह काफी पेंफुल एंड अगली होते है तो इसलिए मैं आज आप सब के साथ में मेरी वर आफ दी मोस्ट इफेक्टिव एड़ी हो जो आप कम से कम चीजों का यूज करके पांच मिनिट में बना सकते है तो चले विदाउट फॉदर अडू इससे बनान अगर आपके पास 20 वैक्स है तो वो भी चलेगा अब फर्स्ट आप हाफ केंडल के कुछ ऐसे चोटी पीसिस करके इस तरह से ब्रेक कर ले और फिर एक बरतन में गरम पानी कर ले और उसमें इस कटोरी को रखके डबल बॉलर रेडी कर ले हमें इस कैंडल वैक्स को पूरी तरह से मेल्ट होने देना है यह वैक्स हमारी फुट क्रीम को एक क्रीमी टेक्शर देने में मदद करेगा अब दो मिनिट बाद जब यह मेल्ट हो जाए तब इसमें एक बड़ा स्पून गाय का घी या फिर होम मेड घी एड करें ट्रस्ट मी गाइस घी आपके जितने भी ज स्किन में डीपली पेनेटरेट होके स्किन को मॉश्टराइज करता है और क्रैक्ट हील्स को भी तेजी से भरता है वैसे यह फुट क्रीम मैं हर साल इसी तरह से बनाती हूं और इसके यूज के सिफ 5-7 दिन के अंदर ही जितनी भी क्रैक्ट हील्स हो वो रिपैर हो जाती है तो अब इसमें आट करें 2 विटामिन E की कैपसूल इसमें भी हीलिंग प्रॉपर्टीज है इसलिए इसे भी इसमें आट करना बहुत ही इंपॉर्टन है अब जब सब चीजे इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए तब गैस को बन करके इसे जल से जल एक कंटेनर में शिफ्ट क अब इस पानी में आप अपने फीट को 10 से 15 मिनिट तक स्टीम लेने दे जुससे डेट स्किन निकलने में आसानी हो और 15 मिनिट बाद प्यूमिक स्टोन की हेल्प से अपने डेट स्किन को रिमूव कर ले इस प्रोसेस को आपको हर दो तिन दिनों में रिपीट करना होगा अ इस क्रीम के फर्स्ट और सेकेंड यूस से ही आपको आपकी फटी एडियो के पेन से शुटकारा मिल जाएगा और तीन से साथ दिनों के रेगिलर यूस से आपकी फटी एडिया नैच्रली रिपैर होके स्किन सॉफ्ट और स्मूध हो जाएगी अगर आपको ये वीडियो हलपफुल लगा है तो इसे लाइक करना ना भूले साथ ही ये रेमेडी आपको कैसे लगी ये मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताके इस वीडियो को वाट्सैप, इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे शेयर करना तो बिलकुल भी ना भूले जिससे ज्यादा से ज्यादा लोगों को इससे फाइदा मिल सके और अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले जिससे मेरा एक भी वीडियो आप मिस ना करें